हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। स्पॉट एडमिशन के तहत जितने भी एडमिशन हुए उसके बारे में बातचीत करना चाहते हैं। इस बार 2021 से 24 सत्र में 13,000 सीटों पर अभी तक सीट खाली रह गया है और इस बार एडमिशन कॉलेज को अपने स्तर से लेना है। कॉलेज सेल्फ स्पॉट एडमिशन ये प्रक्रिया का नाम दिया गया है। इसमें कॉलेज अपने मन से अब किसी का भी एडमिशन ले सकते हैं। नियम यही है कि वो अप्लाई किया हुआ रहना चाहिए एडमिशन के लिए। ऐसा नहीं कि कोई अप्लाई नहीं किया फिर भी कॉलेज एडमिशन ले लेंगे। अगर ऐसा करते हैं तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। इसके लिए तीन तारीख जो कि आज का ही दिन है, आज सुबह आठ बजे से छः तारीख को रात दस बजे तक पोर्टल खुला रहेगा। इसी बीच एडमिशन होगा। इससे संबंधित पेपर में भी ये बातें दी गई है। तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से देखिए दिया हुआ है कि तेरह हज़ार स्नातक में जो सीटें रिक्त है वो किस प्रकार है। स्नातक में कुल सीटें लगभग पंचानवे हज़ार है। इसमें ऑनर्स में नब्बे हज़ार आठ सौ दस सीटें हैं और जबकि पास कोर्स में जो सामान्य विषय है वो पाँच हज़ार इकहत्तर सीटें हैं सभी कॉलेजों का मिला करके, जबकि पास कोर्स हर कॉलेज में नहीं है, लेकिन ये दोनों सीटें तो है ना। तो नब्बे और पाँच पंचानवे हज़ार हो गया और आठ सौ दस और इकहत्तर मिला के लगभग छियानवे हज़ार के आसपास सीटें रिक्त हो गई। मेरिट लिस्ट और स्पॉट वन टू एडमिशन के बाद भी ऑनर्स में अभी तक मात्र जो है सतहत्तर हज़ार विद्यार्थियों का ही दाखिला हो पाया है, जबकि पास कोर्स में तीन हज़ार दाखिला हुआ है। तो दोनों में सीट खाली रह गया है। छात्र कल्याण अध्यक्ष डॉक्टर सिद्धेश्वर नारायण सिंह की माने तो ऑनर्स के प्रमुख विषयों को मिलाकर पचासी हज़ार सीटों पर दाखिला होना है, लगभग दाखिला होता है। इसलिए कि मुख्य मुख्य जो विषय है उसी में विद्यार्थी आते हैं, एडमिशन कराते हैं। कुछ ऐसे भी विषय हैं जिसमें छात्र एडमिशन कराना नहीं चाहते या उसके बारे में जानकारी नहीं है तो वो एडमिशन लेते ही नहीं है। तो इस तरह से वो सीटें हमेशा खाली रहती है। तो मुख्य रूप से जो विषय है उसमें पचासी हज़ार विद्यार्थी एडमिशन लेते हैं, जबकि नब्बे हज़ार सीट है। तो अब जितना भी सीट है अंगीभूत कॉलेज में, सरकारी कॉलेज में सभी सीटें भर गई है। वहाँ पर अब सीटें नगण्य है। कुछ मात्रा में एक दो कहीं कहीं अगर बचा हो तो वो है। तो आप सीट अवेलेबिलिटी में जाकर के V K S U online dot in पर चेक कर सकते हैं। जहाँ सीट खाली रहेगा उसमें आपका इंटरेस्ट है तो आप एडमिशन कराइएगा, और नहीं तो सभी सीटें अभी प्राइवेट कॉलेज में, जिसको संबद्ध कॉलेज कहते हैं, इसमें ही सीटें खाली है। तो ये आखिरी प्रक्रिया है स्पॉट एडमिशन का, सेल्फ प्रक्रिया है, नहीं अपने आप से। अब इसमें यूनिवर्सिटी कुछ नहीं करेगा, कॉलेज को अपने स्तर से एडमिशन लेना है।
इसके बाद डेट जारी नहीं होगा, इसका फिर से मौका नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको क्या करना है तो कॉलेज क्या करेगा, यूज़र आईडी और पासवर्ड जो विद्यार्थी का उसको उसके आधार पर लॉगिन करके सब्जेक्ट जिसमें खाली सीट है वो चयन कर लेना है, शुल्क जमा कर देना है। ऑफर लेटर निकालने के लिए आपको प्रोसीड फॉर पेमेंट पर जाते हैं ना, तो वो करना है, पेमेंट करना है। पहले सब्जेक्ट चुना होता है तब पेमेंट होता है, और जब पेमेंट करते हैं तो ऑफर लेटर सामने में स्क्रीन पर दिखता है, उसको प्रिंट लोग कर लेते हैं। उसमें एक आईडी रहता है, तो वो आईडी यानी गोपनीय नंबर जो है उसको सबमिट करने पर यूनिवर्सिटी में एडमिशन कंफर्म होता है। तो ये प्रक्रिया है। तो यही कहा गया है कि एडमिशन विवि के नियम परिनियम के अनुसार लिया जाना है। अगर इस नियम से नहीं लेते हैं तो फिर वो एडमिशन अमान्य हो जाएगा, <clears throat> तब कॉलेज के प्राचार्य जिम्मेवार होंगे इसके लिए। तो मुख्य विषय कौन-कौन से हैं, तो बॉटनी, मैथ और कॉमर्स में सीटें खाली रह गई है। कॉमर्स, बॉटनी, मैथ में सीटें बड़ी संख्या में रिक्त हैं। भोजपुर, रोहतास, Buxar और कैमूर जिले के संबद्ध कॉलेजों में इन विषयों में सीटें खाली है। स्पॉट के बावजूद जो है कॉमर्स में कम विद्यार्थी मिले, मैथ ऑनर्स के पढ़ने वाले भी विद्यार्थी कम मिले। एलिजिबिलिटी तो चाहिए, आप जो मैथ पढ़ना चाहते हैं मैथमेटिक्स में इंटर में अच्छा नंबर होना चाहिए ना बस पैंतालीस से ऊपर, तो और इंटरेस्ट भी होना चाहिए कि हम मैथ पढ़ करके पास हो पाएंगे। तो इन, इस तरह से इन बॉटनी, मैथ और कॉमर्स में सीटें खाली रह गई क्योंकि विद्यार्थी उतना नहीं मिले। स्पॉट के बावजूद इन विषयों में छात्र नहीं मिले। हो सकता है कुछ और कमी रहा हो। मालूम हो कि संबद्ध कॉलेजों में आर्ट्स संकाय के भी प्रमुख विषय भर गए हैं, लेकिन कुछ विषय जो है वो उसमें खाली रहता है, सीट हमेशा रहता है। अगर आप लोग किसी का इंटरेस्ट इसमें हो तो जा सकते हैं, जैसे कि म्यूजिक है, पर्सियन है, अरेबिक है, रूरल इकोनॉमिक्स है, सांख्यिकी है, पाली है, बुद्धिस्ट है, दर्शन शास्त्र के भी कुछ सीट खाली रह गए हैं, लोक प्रशासन है, प्राकृत है, उर्दू है, ये सब विषय जो है पूरी तरह से फुल नहीं हो पाते हैं। यही प्रक्रिया देखिए आज भी पेपर में कहा गया है, कई दिनों से कहा जा रहा है इसको कि तीन से छः जनवरी तक इसके लिए टाइम दिया गया है। सोच विचार करके बढ़िया से एडमिशन ले लीजिए और आप लोग पढ़ाई को आगे जारी करिए। यहाँ पर देखिएगा वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय में स्नातक पार्ट वन का एडमिशन का पहले आओ पहले पाओ वाला फार्मूला के तहत ये एडमिशन कराना है। ये चीज़ यहाँ पर भी दिया हुआ है। तो इसके लिए करना क्या है, स्टूडेंट को एक ही दिन सभी अपना डॉक्यूमेंट्स लेके जाइएगा, एक ही दिन में हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं करिएगा तो फिर बार बार ना लौट दौड़ना पड़ेगा यूनिवर्सिटी और कॉलेज। तो कॉलेज में आपको जाना है, काम कराना है, एडमिशन कराना है, तो सारा डॉक्यूमेंट्स लेके जाइएगा।
और यहाँ भी वही बताया, देखिए इस पेपर में कॉमर्स, बॉटनी, मैथ में सीट खाली रह गया है। फिर music, Persian, Arabic, rural economics, सांख्यिकी, पाली, बुद्धिस्ट संसार, लोकशास्त्र, लोक प्रशासन, प्राकृत, उर्दू, ये सब विषय में सीट खाली है। तो डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाना है, तो मैट्रिक इंटर का मार्कशीट ले लीजिएगा, एडमिट कार्ड ले लीजिएगा, जाति खास करके ले लीजिएगा जो आरक्षण का लाभ चाहते हैं, ठीक है, और टीसी ओरिजिनल लीजिएगा, तो ये आवश्यक चीज़ है। फोटोग्राफ ले लीजिएगा एक, और उसके अलावा जो है आपका माइग्रेशन भी अगर अदर बोर्ड से है तो वो रख लीजिएगा, ये ज़रूरी है। उसके बाद आपने जो अप्लाई किया है ऑनलाइन तो वो फॉर्म ले लीजिएगा, यूज़र आईडी पासवर्ड रखिएगा साथ में, तब आपका एडमिशन हो पाएगा। तो इस तरह से जो सूचना थी स्पॉट एडमिशन के लिए, इस अंतिम मौके का लाभ उनको उठाने दीजिए जो एडमिशन नहीं करा पाए हैं। आपके दोस्त मित्र जो भी हैं उनसे संपर्क करिए, उनको बताइए। धन्यवाद।